अस्सलाम वालेकुम students, I am Faiza Faheem. I am going to teach you maths class 9. Student, इस लेक्चर में हम commutative law and associative law under multiplication discuss करेंगे। तो इसकी फर्दर डिटेल के लिए चलते हैं वाइट बोर्ड की तरफ। स्टूडेंट्स, आज इस लेक्चर में हम commutative law under multiplication discuss करेंगे। इससे पहले हमने एक्सरसाइज 1.3 में कम्यूटेटिव लॉ अंडर एडिशन जो है वो वेरीफाई किया था। हम देखते हैं कि ये जो कम्यूटेटिव लॉ अंडर मल्टीप्लिकेशन है ये क्या है। तो यहाँ पे मैं लिखती हूँ स्टूडेंट्स, इसकी स्टेटमेंट है ए बी, ये टू मैट्रिसेस हैं जो मल्टीप्लाई हो रही हैं, is equal to B A. ये कम्यूटेटिव लॉ है जो अंडर मल्टीप्लिकेशन है। हमने जो डिस्कस किया था पहले कम्यूटेटिव लॉ अंडर एडिशन, वो था A plus B is equal to B plus A. Students, ये जो हमारे पास अंडर एडिशन कम्यूटेटिव में हमने डिस्कस किया था, हमने देखा था कि अगर टू मैट्रिसेस को ए प्लस बी के ऑर्डर में रख कर हम ऐड करें तो उसका आंसर जो है, अगर हम इनके ऑर्डर को चेंज कर दें, यानी बी मैट्रिक्स को पहले रख दें, ए मैट्रिक्स को बाद में रख के ऐड करें, तो हमारे पास जो आंसर है वो इक्वल आता है। अब हम यहाँ पे ये देखेंगे जो कम्यूटेटिव लॉ अंडर मल्टीप्लिकेशन है वो क्या है। अंडर मल्टीप्लिकेशन में टू मैट्रिसेस जो हैं वो मल्टीप्लाई हो रही हैं ए बी से, इज़ इक्वल टू, अब हम उनका ऑर्डर चेंज करेंगे, यानी पहले बी मैट्रिक्स को रखेंगे फिर ए मैट्रिक्स को, और फिर देखेंगे कि इन दोनों का प्रोडक्ट जो है वो A B equal A B matrices के इक्वल आता है कि नहीं। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पे मैं आपको एक बात बताती चलूँ कि ये जो A B is equal to B A मैंने लिखा है, ये पर्टिकुलर केस के लिए है, यानी एक कोई ख़ास केस हैं जिनमें ये होल्ड करता है। वैसे जो कम्यूटेटिव लॉ है अंडर मल्टीप्लिकेशन वो होल्ड नहीं करता, यानी कि मैं यहाँ लिखूँगी A B is not equal to B A in general. General cases में ए बी बी ए के इक्वल नहीं आता है, यानी कि जो कम्यूटेटिव लॉ है अंडर मल्टीप्लिकेशन वेरीफाइड नहीं होता है, सेटिस्फाई नहीं करता है, जबकि ये एडिशन के लिए सेटिस्फाई करता था, उसके रूल्स को वेरीफाई करता था, A plus B is equal to B plus A होता है। लेकिन जो A B is equal to B A है ये सिर्फ पर्टिकुलर केस में होता है। इन जनरल केसेस में जो हमारी प्रोडक्ट ए बी की प्रोडक्ट है वो बी ए की प्रोडक्ट के इक्वल नहीं आती है। तो इसको समझने के लिए हम टू एग्जांपल्स को सॉल्व करेंगे। एक एग्जांपल में हम देखेंगे कि वो ए बी जो है वो बी ए के इक्वल नहीं आ रहा है, और एक एग्जांपल में हम देखेंगे कि ए बी जो है वो is equal to B A है। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर मैं यहाँ पर टू मैट्रिसेस लिखूंगी। एक मैट्रिक्स है ए, क्योंकि ए बी फाइंड करना है तो two matrices A B given है हमारे पास, A is equal to 0 1 2 3, और एक मैट्रिक्स जो बी है वो है one zero zero minus two. इस केस में हम देखेंगे कि जो ए बी है वो बी ए के इक्वल नहीं आता है, तो हमने जो प्रूफ करना है, जो वेरीफाई करना है, वो स्टेटमेंट है A B is not equal to B A, यानी कि हमने चेक करना है ए बी का जो प्रोडक्ट है वो बी ए की प्रोडक्ट के इक्वल है कि नहीं। तो पहले हम यहाँ पर ये टू साइड्स हैं, एक लेफ्ट हैंड साइड कहलाती है और एक राइट हैंड साइड कह देते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं take left hand side, take left hand side, left hand side है ए बी, यानी कि ए मैट्रिक्स का बी मैट्रिक्स के साथ प्रोडक्ट फाइंड आउट करना है। तो ए मैट्रिक्स है zero one two three. Students यहाँ पे ऑर्डर का आपने ध्यान रखना है, पहले ए मैट्रिक्स है तो ए मैट्रिक्स को राइट किया, फिर बी मैट्रिक्स है तो बी मैट्रिक्स को राइट करेंगे। बी मैट्रिक्स है one zero zero minus two. इन दोनों मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करते हैं। मल्टीप्लाई करने का मतलब है कि रोज़ को, पहले मैट्रिक्स की रोज़ को सेकंड मैट्रिक्स के कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करना है, इस तरह से कि ये एक रो फर्स्ट मैट्रिक्स की है, इसको पहले हम सेकंड मैट्रिक्स के फर्स्ट कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, फिर इसी फर्स्ट रो को सेकंड मैट्रिक्स के सेकंड कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हम मल्टीप्लाई करते हैं। मल्टीप्लाई में हमने ज़ीरो को मल्टीप्लाई करना है वन से और वन को मल्टीप्लाई करना है ज़ीरो से। Zero multiply by one plus one multiply by zero. इसी तरह से अब इस फर्स्ट रो को मैं सेकंड कॉलम से मल्टीप्लाई करूंगी, यानी कि zero multiply by zero, first entry को फर्स्ट एंट्री से कॉलम की और रो की सेकंड एंट्री को कॉलम की सेकंड एंट्री से मल्टीप्लाई करते हैं, तो plus one multiply by minus two, minus two को ब्रैकेट में शो करेंगे ताकि ये माइनस जो है वो सेफ रहे। अब हम सेकंड रो को मल्टीप्लाई करेंगे दोनों कॉलम्स के साथ, यानी कि इस तरह से इसको यहाँ पर मार्क कर देते हैं, आपको आसानी से समझ आ जाएगी। टू थ्री जो सेकंड रो है इसको सेकंड मैट्रिक्स के दोनों कॉलम्स के साथ मल्टीप्लाई करना है, जिस तरह से फर्स्ट रो को मल्टीप्लाई किया है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं। मल्टीप्लाई में हमारे पास जो सेकंड रो है उसका फर्स्ट एंट्री है टू, उसको मल्टीप्लाई करेंगे सेकंड कॉलम की, सेकंड मैट्रिक्स के फर्स्ट कॉलम के साथ one plus three multiply by zero. इसी तरह से सेकंड रो को सेकंड कॉलम से मल्टीप्लाई करने लगी हूँ, two multiply by zero, first entry को फर्स्ट एंट्री के साथ और सेकंड एंट्री को सेकंड एंट्री के साथ, यानी कि three multiply by minus two. इनको फर्दर सॉल्व करते हैं तो हमारे पास आता है zero multiply by one zero plus one multiply by zero zero, zero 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 plus minus minus one multiply by two minus two आ गया। इसी तरह से सेकंड रो में देखें तो two multiply by one two plus three multiply by zero zero, two multiply by zero zero plus minus minus three to the six. तो स्टूडेंट्स ये हमारे पास आई है ए बी प्रोडक्ट। अब हम फाइंड आउट इसको वन का नाम दे दें और फाइंड आउट करते हैं बी ए प्रोडक्ट। सेम यही मैट्रिसेस लेंगे और B A product find out करेंगे। तो take right hand side, right hand side में है बी ए, यानी कि अब हमने ऑर्डर में पहले बी मैट्रिक्स को रखना है, फिर ए मैट्रिक्स को। तो बी मैट्रिक्स है हमारे पास वन ज़ीरो ज़ीरो माइनस टू और फिर ए मैट्रिक्स है हमारे पास ज़ीरो वन टू थ्री। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे जिस तरह हमने ए बी मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई किया है। तो स्टूडेंट्स मल्टीप्लाई में हम सबसे पहले रो को फर्स्ट मैट्रिक्स की फर्स्ट रो को सेकंड मैट्रिक्स के दोनों कॉलम्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो आता है यहाँ पर मल्टीप्लाई लिखते हैं one multiply by zero plus zero multiply by two. इसी तरह से फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम से मल्टीप्लाई करने लगी हूँ, one multiply by one plus zero multiply by three. अब सेकंड रो को मल्टीप्लाई करना है दोनों कॉलम्स के साथ, जिस, जिस तरह से हमने फर्स्ट रो को मल्टीप्लाई किया है। तो zero multiply by zero plus minus two multiply by two, zero multiply by one plus minus two multiply by three. इसको फर्दर सॉल्व कर लेते हैं। तो आता है one multiply by zero zero plus two multiply by zero zero, one multiply by one one and zero multiply by three zero. अब सेकेंड रो को देखें तो zero multiply by zero zero plus minus minus two to the four, zero multiply by one zero plus minus minus three to the six. इसको फर्दर सॉल्व करते हैं तो हमारे पास बी ए की प्रोडक्ट आता है zero plus zero zero, one plus zero one, zero minus four minus four and zero minus six minus six. इसको हम नाम देते हैं टू का और हम चेक करते हैं कि जो हमारी ए बी की प्रोडक्ट है वो बी ए की प्रोडक्ट के इक्वल है कि नहीं। तो स्टूडेंट्स जो हमारी ए बी की प्रोडक्ट है वो थी, ए है ए बी की प्रोडक्ट आई थी, ए बी की प्रोडक्ट को हमने फर्दर सॉल्व करना यहाँ पे भूल गए हैं। Zero plus zero, zero minus two minus two, two plus two zero, zero minus six minus six. Students ये वन है, तो यहाँ पर ये है ए बी, हमने इसको फर्दर सॉल्व नहीं किया था, लेकिन ये जो ए बी की जो एंट्रीज़ हैं यहाँ से देखें, इस मैट्रिक्स को देखें तो जो ए बी की एंट्रीज़ हैं वो हमने अब जो बी ए फाइंड आउट किया है उसकी एंट्रीज से मैच नहीं करी, यानी इन एंट्रीज़ के इक्वल नहीं है। तो हम कह सकते हैं from one and two, from one and two A B is not equal to B A, या ये कह सकते हैं left hand side is not equal to right hand side. तो ये हमारे पास ए बी जो हमने देखा कि जो Commutative law है under multiplication in general cases hold नहीं करता, ये इन जनरल केसेस हैं, यानी कि जनरल में ये होल्ड नहीं करता, लेकिन कुछ ख़ास तौर पे कुछ मैट्रिसेस होती हैं जिनमें ये होल्ड करता है। तो हम लिखेंगे अब पर्टिकुलर केस के लिए, ये इन जनरल केस हमने डिस्कस किया था, अब हम पर्टिकुलर केस डिस्कस करेंगे। इन पर्टिकुलर केस पर्टिकुलर केस में भी हम टू मैट्रिसेस लेंगे। मेरे पास हैं two matrices A is equal to two zero zero one और एक मैट्रिक्स बी है is equal to minus three zero zero four. Students यहाँ पे हमने ये देखना है कि जो पर्टिकुलर केस है इसमें ए बी जो है वो इक्वल आएगा बी ए के। पहले हमने जो केस लिया था उसमें A B is not equal to B A था। यहाँ पे भी हैं टू साइड्स हैं, तो हम यहाँ सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड ही लेंगे जिस तरह से हमने पहले सॉल्व किया है। तो करते हैं take left hand side. Left hand side में ए बी, ए बी को सॉल्व करेंगे तो ए बी में पहले ए की मैट्रिक्स रखेंगे टू ज़ीरो ज़ीरो वन और अब बी मैट्रिक्स को लिखेंगे minus three zero zero four. ये दोनों जो मैट्रिसेस हैं ए और बी मल्टीप्लाई हो रही हैं, जिस तरह हमने पहले मैट्रिसेस को मल्टीप्लाई किया था उसी मेथड से इन दोनों मैट्रिसेस को मल्टीप्लाई करेंगे, यानी रोज़ को कॉलम्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो मैं यहाँ पे मल्टीप्लाई करने लगी हूँ two multiply by minus three plus zero multiply by zero. इसी तरह से फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम से two multiply by zero plus zero multiply by four. अब सेकंड रो को मल्टीप्लाई करना है दोनों कॉलम से, तो zero multiply by minus three plus one multiply by zero. आप सेकंड रो को सेकंड कॉलम से मल्टीप्लाई करने लगे हैं, zero multiply by zero plus one multiply by four. तो स्टूडेंट्स इसको फर्दर सॉल्व करें तो हमारे पास आता है two multiply by minus three minus six plus zero multiply by zero zero, two multiply by zero zero plus zero multiply by four zero. Second row में देखें तो आता है zero multiply by minus three zero plus one multiply by zero zero. और सेकंड जो हमारे पास कॉलम की सेकंड रो है इसमें हम देखें तो zero multiply by zero plus four multiply by one four. इसको फर्दर सॉल्व करते हैं तो हमारे पास आता है minus six plus zero minus six, zero plus zero zero, zero plus zero zero and zero plus four four. तो स्टूडेंट्स ये हमारे पास आ गई है ए बी प्रोडक्ट का आंसर। इसको हम वन का नाम देते हैं। अब हम राइट हैंड साइड लेते हैं और सॉल्व करते हैं B A. Take right hand side. Right hand side में बी और ए प्रोडक्ट है, यानी पहले बी मैट्रिक्स को राइट करेंगे। बी मैट्रिक्स है minus three zero zero four और फिर ए मैट्रिक्स है टू ज़ीरो ज़ीरो वन। अब बी को ए मतलब आ, मतलब ये कि यहाँ पर बी मैट्रिक्स को ए मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करने लगे हैं। मल्टीप्लिकेशन का मेथड सेम है, यानी कि रोज़ को कॉलम्स के साथ मल्टीप्लाई करना। तो यहाँ पर हम मल्टीप्लाई करते हैं minus three multiply by two plus zero multiply by zero. इसी तरह से फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम से three multiply by zero plus zero multiply by one. अब सेकंड रो को, ये जो सेकंड रो है इसको दोनों कॉलम्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे वन बाय वन, तो zero multiply by two plus four multiply by zero. Second row को सेकंड कॉलम से zero multiply by zero plus four multiply by one.
इसको सॉल्व कर लेते हैं तो हमारे पास आता है minus three to the six plus zero, minus three multiply by zero zero plus zero one zero. अब सेकंड जो रो है उसमें देखें तो zero multiply by two zero plus four multiply by zero zero, zero multiply by zero zero, four multiply by one four. इसको फर्दर सॉल्व करें तो हमारे पास स्टूडेंट्स जो आंसर आता है सिक्स ज़ीरो ज़ीरो फोर। ये हमारे पास जो मैट्रिक्स आई है ये इक्वेशन वन से मैच करती है, यानी कि ये बी ए प्रोडक्ट है। ये यहाँ पर लिखेंगे बी ए, ये बी ए की इक्वेशन है। अगर आप ए बी की इक्वेशन को देखें जो कि है माइनस सिक्स ज़ीरो ज़ीरो फोर, तो ये हमारी इक्वेशन ए बी की बी ए यानी कि सिक्स ज़ीरो ज़ीरो फोर के इक्वल है। तो स्टूडेंट्स हम कह सकते हैं फ्रॉम वन एंड टू, यहाँ हम लिखेंगे फ्रॉम वन एंड टू की मदद से देखें तो हमारे पास जो आंसर आता है वो ये है कि left hand side is equal to right hand side, और हम ये भी कह सकते हैं कि लेफ़्ट हैंड साइड थी हमारे पास A B is equal to B A है, यानी कि इस केस में हमारे पास जो है वो commutative law under multiplication verified है, ये हमारा वेरीफाइड हो गया है। जबकि जनरल केसेस जो हैं उनमें ये A B is not equal to B A, ये हमने फर्स्ट एग्जांपल से देखा है। अब हम क्वेश्चन नंबर फाइव को सॉल्व करते हैं, एक्सरसाइज 1.4 का। क्वेश्चन नंबर फाइव का फर्स्ट पार्ट है, यहाँ मेंशन करते हैं एक्सरसाइज 1.4 का क्वेश्चन नंबर फाइव जो है उसका फर्स्ट पार्ट है A B is equal to B A. यहाँ पे स्टूडेंट्स उन्होंने हमारे पास A B is equal to B A तो लिखा है, लेकिन क्वेश्चन में मेंशन किया है कि लेट ए और B two matrices and C three matrices हैं और वेरीफाई, वेरीफाई करना है whether A B is equal to B A, यानी कि ये बताना है कि ए बी बी ए के इक्वल है कि नहीं, यानी कि इसको ज़रूरी नहीं कि ये ए बी बी ए के इक्वल हो, हमने वेरीफाई करके बताना है। तो हम यहाँ पे वेरीफाई करते हैं, हमारे पास टू मैट्रिसेस गिवन है, राइट कर लेते हैं। एक मैट्रिक्स ए है minus one three two zero और जो मैट्रिक्स बी है वो हमारे पास है one two minus three minus five. ये क्वेश्चन नंबर फाइव में गिवन है मैट्रिसेस। इनकी मदद से अब हमने देखना है कि जो ए बी है वो बी ए के इक्वल है कि नहीं। तो हम इसी तरह से जिस तरह हमने एग्जांपल सॉल्व की हैं इसको सॉल्व करते हैं। Take left hand side, take left hand side, left hand side में है ए बी, तो ए बी को पहले देख लेते हैं फिर बी ए को मल्टीप्लाई करके देखते हैं। पहले ए मैट्रिक्स राइट करेंगे minus one three two zero, फिर बी मैट्रिक्स लिखेंगे one two minus three minus five. इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं जिस तरह से हमने पहले मल्टीप्लाई किया, यानी रोज़ को कॉलम्स के साथ, फर्स्ट मैट्रिक्स की रो को सेकंड मैट्रिक्स के कॉलम्स के साथ।
तो यहाँ पर मल्टीप्लाई करते हैं तो आता है minus one multiply by one plus three multiply by minus three. इसी तरह से फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम से, तो minus one multiply by two plus three multiply by minus five. अब सेकंड रो को मल्टीप्लाई करेंगे दोनों कॉलम्स के साथ तो आता है two multiply by one plus zero multiply by minus three. अब सेकंड रो को सेकंड कॉलम के साथ तो two multiply by two plus zero multiply by minus five. इसको सॉल्व कर लेते हैं फर्दर, तो minus one multiply by one minus one minus plus minus three three the nine, minus one multiply by two minus two plus minus minus five three the fifteen. Second row को देखें, सॉल्व करें तो two multiply by one two, zero multiply by minus three zero, two multiply by two four and zero multiply by five zero. तो इसको फर्दर सॉल्व करते हैं तो हमारे पास आंसर आता है minus minus plus one plus nine ten, लेकिन साइन साइन माइनस का यूज़ करते हैं, minus minus plus two plus fifteen seventeen, sign minus का आएगा, two plus zero two and four plus zero four. Students ये हमारे पास आंसर है ए बी का प्रोडक्ट, इसको वन का नाम देते हैं। अब हम राइट हैंड साइड लेंगे और इसे सॉल्व करते हैं। Take right hand side, right hand side में है बी ए, यानी पहले बी मैट्रिक्स को रखेंगे और बी मैट्रिक्स है one two minus three minus five और फिर ए मैट्रिक्स है minus one three two zero. अब हम बी मैट्रिक्स को ए मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि रोज़ को कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे। मैं फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई कर रही हूँ, one multiply by minus one plus two multiply by two. इसी तरह से फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम से one multiply by three plus two multiply by zero. अब सेकंड रो को फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे तो minus three multiply by minus one plus minus five multiply by two. अब सेकंड रो को सेकंड कॉलम से मल्टीप्लाई करने लगी हूँ, minus three multiply by three plus minus five multiply by zero. Solve कर लेते हैं इस मैट्रिक्स को तो हमारे पास आता है one multiply by minus one minus one, two multiply by two four, one multiply by three three plus two multiply by zero zero. Second row को सॉल्व करें तो minus minus plus three multiply by one three plus minus minus five to the ten. अब हमारे पास minus three multiply by three minus nine, minus five को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करें तो ज़ीरो आता है। इस मैट्रिक्स को फर्दर सॉल्व करते हैं, plus minus minus plus four minus one plus three, क्योंकि साइन बड़े का आता है ग्रेटर तो four is greater number, three plus zero three, प्लस माइनस माइनस टेन में से थ्री गए तो सेवन, लेकिन साइन माइनस का आएगा क्योंकि ग्रेटर वैल्यू के साथ माइनस है, minus nine plus zero minus nine. तो स्टूडेंट्स ये हमारी इक्वेशन टू है, यानी कि बी ए का प्रोडक्ट है। तो अगर हम ए बी का प्रोडक्ट चेक करें तो ए बी का जो प्रोडक्ट है हमारे पास है minus ten minus seventeen two four, जबकि हमारे पास जो बी ए का प्रोडक्ट आया है वो three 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 minus seven minus nine है। तो हम कह सकते हैं A B is not equal to B A from equations one and two. A left hand side is not equal to right hand side, तो इसका मतलब है A B is not equal to B A. ये उसने हमसे क्वेश्चन में पूछा था कि वेरीफाई करें whether A B is equal है बी ए के कि नहीं, तो यहाँ पर A B is not equal to B A does not hold. अब हम क्वेश्चन नंबर फाइव का सेकंड पार्ट करेंगे। Question number five second part है हमारे पास एक लॉ है जिसे हम एसोसिएटिव लॉ अंडर मल्टीप्लिकेशन कहते हैं। A into B C is equal to A B into C. Students ये हमने जो associative law है अंडर एडिशन डिस्कस किया हुआ है एक्सरसाइज 1.3 में। यहाँ मैं अंडर एडिशन वाला जो है एसोसिएटिव associative law लिखती हूँ, वो है A plus into B plus C is equal to A plus B plus C. ये जो associative law है ये होल्ड करता है तमाम केसेस के लिए, ये मल्टीप्लिके ये एडिशन का है, इसको हम ये आपकी सिर्फ इंफॉर्मेशन के लिए था। हम हमारा जो आज का क्वेश्चन है रिलेटेड है वो associative law अंडर मल्टीप्लिकेशन है, यानी A into B C is equal to A B into C. हम इनको इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और देखते हैं हमारा ये जो रूल है, जो लॉ है वो वेरीफाई होता है कि नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो सेकंड पार्ट है उसके मुताबिक हमारे पास थ्री मैट्रिसेस हैं जो कि हैं A is equal to, rewrite कर लेते हैं मैट्रिसेस को, minus one three two zero, B matrix है one two minus three minus five और सी मैट्रिक्स, क्योंकि associative law में थ्री मैट्रिसेस हैं तो two one one three. Associative law में हमारे पास टू साइड्स हैं, वन साइड है ए इंटू बी सी, हम यहाँ पर भी लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड का इस्तेमाल करेंगे और क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो take left hand side, left hand side लिखते हैं पहले क्या है ए इंटू बी सी। इस एक्सप्रेशन में हम वैल्यूज़ को, मैट्रिसेस की वैल्यूज़ को पुट करेंगे। ए मैट्रिक्स की जगह पर ए लिखेंगे, ए मैट्रिक्स है minus one three two zero, फिर ब्रैकेट है और फिर ब्रैकेट के अंदर टू मैट्रिसेस बी और सी हैं जो मल्टीप्लाई हो रही हैं, one two minus three minus five and C matrix है टू वन वन थ्री।
Bracket close. Students सबसे पहले हम ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं। तो ब्रैकेट के अंदर हैं टू मैट्रिसेस बी और सी की प्रोडक्ट। बी और सी का मल्टीप्लिकेशन फाइंड आउट करेंगे, फिर जो हमारे पास मैट्रिक्स आएगी उसको ए मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। अभी हम यहाँ पर ए मैट्रिक्स को एज इट इज़ लिखेंगे, minus one three two zero, और जो अंदर बी और सी है इनका प्रोडक्ट फाइंड आउट कर लेते हैं। बी और सी का प्रोडक्ट में हम जिस तरह से मल्टीप्लिकेशन करते हैं उसी तरह से करेंगे, यानी कि रोज़ को कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे। तो one multiply by two plus two multiply by one. अब फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम से one multiply by one, two multiply by three. Second row को हम मल्टीप्लाई करेंगे दोनों कॉलम्स के साथ, तो minus one minus three multiply by two plus minus five multiply by one. इसी तरह से सेकंड रो को सेकंड कॉलम से minus three multiply by one plus minus five multiply by three. इसको सॉल्व कर लेते हैं। ए मैट्रिक्स को एज इट इज़ लिखेंगे क्योंकि अभी इसकी मल्टीप्लिकेशन नहीं है। टू ज़ीरो, जो अंदर मैट्रिसेस को हमने मल्टीप्लाई किया इसको फर्दर सॉल्व करते हैं। तो two multiply by one two plus two multiply by one two, one multiply by one one plus two three दस सिक्स। अब सेकेंड रो में देखें तो minus three to दस six minus six plus minus minus five one the five, minus three multiply by one minus three plus minus minus five three the fifteen. A matrix को अभी भी ऐसे ऐसे ही लिखेंगे हम टू ज़ीरो, जबकि अंदर जो मैट्रिक्स हैं इनमें हमारे पास टू प्लस टू फोर है, वन प्लस सिक्स सेवन है, minus minus plus six plus five eleven होता है, साइन माइनस का आएगा, माइनस माइनस प्लस, लेकिन फिफ्टीन प्लस थ्री एटीन है, लेकिन साइन माइनस का है। तो स्टूडेंट्स ये हमारे पास जो मैट्रिक्स मल्टीप्लाई मैट्रिक्स जो है मल्टीप्लाई करने के बाद आई है वो है four seven minus eleven minus eighteen. इस मैट्रिक्स को अब हम ए मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो मल्टीप्लाई में इसी तरह से रोज़ को कॉलम्स के साथ minus one multiply by four plus three multiply by minus eleven, first row को सेकंड कॉलम के साथ तो minus one multiply by seven plus three multiply by minus eighteen. अब सेकंड रो को मल्टीप्लाई करूंगी कॉलम फर्स्ट कॉलम के साथ, तो two multiply by four plus zero multiply by minus eleven. Second row को सेकंड कॉलम के साथ तो two multiply by seven plus zero multiply by minus eighteen. इसको फर्दर सॉल्व करते हैं तो minus one multiply by four minus four plus minus minus, ये माइनस है ये प्लस है तो plus minus minus eleven three the thirty three, minus one multiply by seven minus seven plus minus minus eighteen three the fifty four, two multiply by four eight, zero multiply by eleven zero, two multiply by seven fourteen, zero multiply by eighteen zero.
इसको फर्दर सॉल्व करें तो हमारे पास आता है थर्टी थ्री प्लस फोर कितना होता है स्टूडेंट, थर्टी सेवन माइनस के साथ minus minus plus seven plus fifty four होता है, seven eight nine ten eleven one और फाइव प्लस वन सिक्स। तो हमारे पास आ गया minus sixty one, eight plus zero eight and fourteen plus zero fourteen. ये हमारे पास है लेफ्ट हैंड साइड का आंसर, इसको वन का नाम देते हैं। अब हम राइट हैंड साइड को सॉल्व करते हैं। Right hand side, take right hand side, right hand side है students A B into C, यानी राइट हैंड साइड में हमने पहले ए बी की प्रोडक्ट फाइंड आउट करनी है, जो उसका आंसर आएगा उसको सी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। तो पहले मैं यहाँ पर ए मैट्रिक्स लिखूँगी। ए मैट्रिक्स है minus one three two zero, फिर बी मैट्रिक्स लिखेंगे one two minus three minus five, bracket close. बाहर है सी मैट्रिक्स जो कि है टू वन वन थ्री। अब पहले हम ए और बी मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे ब्रैकेट के अंदर। सबसे पहले हम ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं। तो ब्रैकेट के अंदर है हमारे पास रो को दोनों कॉलम्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, minus one multiply by one, three multiply by minus three. First row को सेकंड कॉलम के साथ minus one multiply by two plus three multiply by minus five, bracket close, two multiply by one plus zero multiply by minus three. अब सेकंड रो को सेकंड कॉलम के साथ और two multiply by two plus zero multiply by minus five. हमारा जो मैट्रिक्स ए है सी है वो एज इट इज़ आएगा टू वन वन थ्री। यहाँ पे इक्वालिटी का साइन लगाएंगे क्योंकि ये एक्सप्रेशन पिछले एक्सप्रेशन के इक्वल है। तो minus one multiply by one minus one minus plus minus three three the nine, minus one multiply by two minus two plus minus minus five three the fifteen. अब सेकेंड रो में two multiply by one two, zero multiply by three zero, two multiply by two four, zero multiply by five zero. अब सी मैट्रिक्स लिखेंगे टू वन वन थ्री, इक्वालिटी का साइन, इसको सॉल्व करते हैं हमारे पास तो आता है minus minus plus minus ten, minus minus plus minus seventeen, two plus zero two and four plus zero four, two one one three. अब हमारे पास ये टू मैट्रिसेस जो हैं वो मल्टीप्लाई हो रही हैं। इन दोनों मैट्रिसेस की फिर से मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो आता है रोज़ को कॉलम के साथ करना है minus ten multiply by two plus minus seventeen multiply by one. First row को सेकंड कॉलम से करेंगे तो आता है minus ten multiply by one plus minus seventeen multiply by three.
सेकेंड रो को मल्टीप्लाई करेंगे दोनों कॉलम्स के साथ वन बाय वन, तो आता है two multiply by two plus four multiply by one. इसी तरह से सेकंड कॉलम को, सेकंड रो को सेकंड कॉलम से, तो two multiply by one plus four multiply by three. इसको फर्दर सॉल्व कर लेते हैं तो आता है ten to the twenty minus twenty, क्योंकि टेन के साथ माइनस साइन है, plus minus minus seventeen one the seventeen, minus ten multiply by one minus ten plus minus minus seventeen three the fifty four, fifty one, seventeen three the fifty one होता है स्टूडेंट्स, फिफ्टी वन। और two to the four, four multiply by one four, two one the two and four three the twelve. को फर्दर सॉल्व करते हैं तो हमारे पास आता है minus minus plus twenty plus seventeen thirty seven minus के साथ minus minus plus ten plus fifty one sixty one minus के साथ और four plus four eight and two plus twelve fourteen. अब हम देख लेते हैं कि हमारी इक्वेशन जो टू आई है ये इक्वेशन वन से मैच करती है कि नहीं। तो इक्वेशन वन में थी हमारे पास thirty seven, fifty one, eight और फोर्टीन, जबकि हमारी जो इक्वेशन टू है वो भी minus thirty seven, minus sixty one, eight और फोर्टीन है। तो हम वन और टू से कह सकते हैं, तो हम कह सकते हैं कि हमारी जो ये equation left right hand side है वो लेफ़्ट हैंड साइड के इक्वल है। तो यहाँ हम आंसर लिखेंगे since left hand side is equal to right hand side. तो हम कह सकते हैं कि हमारा जो लॉ है associative law वो वेरीफाई हो गया है। associative law है A into B C, A B right hand side है ए बी इंटू सी, ये हमारा associative law under multiplication verify हो गया है। तो हेंस वेरीफाइड, क्योंकि क्वेश्चन में वेरिफिकेशन का पूछा गया था तो यहाँ पे हम लास्ट में लिखेंगे hence verified. Students question number five के टू पार्ट्स हमने सॉल्व किए और हमने देखा कि commutative law under multiplication जो है वो इन जनरल केसेस में होल्ड नहीं करता जबकि पर्टिकुलर केसेस में होल्ड करता है, और associative law जो है अंडर मल्टीप्लिकेशन वेरीफाई किया। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम क्वेश्चन नंबर फाइव को कंप्लीट करेंगे।
स्टूडेंट्स, इस लेक्चर में हमने commutative law of multiplication of matrices को डिस्कस किया और देखा कि जो commutative law है कुछ केसेस में होल्ड करता है और कुछ केसेस में होल्ड नहीं करता है। इसी तरह से हमने associative law of multiplication of matrices को डिस्कस किया और इससे रिलेटेड क्वेश्चन नंबर फाइव के टू पार्ट्स को सॉल्व किया। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम इसके बाकी पार्ट्स को सॉल्व करेंगे। तो see you again in next lecture.